हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम exchange Mailboxes को कैसे एक्सेस करते हैं। लास्ट videos में हमने कुछ Mailboxes को क्रिएट किया था, जैसे कि कुछ यूजर्स के लिए नए Mailboxes क्रिएट किए थे। तो exchange server में आगे कुछ जानने से पहले चलिए उन Mailboxes को एक्सेस करके देखते हैं कि जो यूजर्स हमने क्रिएट किए थे परम, ईशान, वो अपने Mailboxes को कैसे एक्सेस कर पाते हैं। इसके लिए जो टूल मैं यूज कर रहा हूँ वो है owa, जिसे outlook web access या outlook wab app भी कहा जाता है। इसके बारे में हम डिटेल में आगे के videos में पढ़ेंगे। अभी के लिए आप सिर्फ इतना जान लें कि आप अपने वेब ब्राउजर को यूज करके अपने exchange Mailboxes के साथ कनेक्ट हो सकते हैं यूजिंग owa। तो ये कैसे पॉसिबल होगा, इसे सीखने के लिए चलते हैं अपने exchange server 2010 के ऊपर। मैं अपने exchange server 2010 के ऊपर आ गया और यहाँ पे हमारे पास दो Mailboxes बने हुए हैं ऑलरेडी, परमवीर सिंह एंड ईशान के नाम से। अब इन दोनों Mailboxes को जरा हम एक्सेस करके देखते हैं। इसे एक्सेस करने के लिए देखिए मेरे server का जो नाम है उसका FQDN है या फुली क्वालिफाइड डोमेन नेम है ex1.king.jst। तो इस नाम को यूज करके आप अपने exchange मेल server तक पहुंच सकते हैं यूजिंग वेब ब्राउजर। तो मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूं और यहां से इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करता हूं और इंटरनेट एक्सप्लोरर के एड्रेस बार में एक एड्रेस टाइप करता हूं H T T P S colon double forward slash हमारे server का नाम जो कि है E X one dot king dot J S T. आप एक बात का ध्यान रखिए कि देखिए मैंने जो प्रोटोकॉल यहाँ मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है HTTPS। अगर आप यहाँ पे HTTP protocol use करेंगे तो आप अपने Mailboxes के साथ कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। और इसके बाद टाइप करते हैं owa, तो पूरा एड्रेस बन गया H T T P S colon double forward slash E X one dot king dot J S T forward slash O W A. इसके बाद एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए आपको एक वार्निंग मैसेज आ रहा है कि जिस वेबसाइट पे आप जाना चाहते हैं उसके सर्टिफिकेट से रिलेटेड कोई एरर है। ये एरर इसलिए है क्योंकि जब exchange server इंस्टॉल होता है तो वो अपने आप को एक सेल्फ साइंड सर्टिफिकेट दे देता है और हमारे वेब ब्राउजर्स या क्लाइंट्स उसको वैलिड सर्टिफिकेट नहीं मानते हैं। तो या तो हम किसी इंटरनल या एक्सटर्नल CA से एक सर्टिफिकेट ले सकते हैं, या फिर अभी के लिए हम क्या कर सकते हैं कि कंटिन्यू टू दिस वेबसाइट, जो कि रिकमेंडेड नहीं है लेकिन हमें मालूम है कि ये हमारी वेबसाइट है और सिक्योरिटी इशू कुछ नहीं है इससे रिलेटेड, तो हम कंटिन्यू करते हैं इस वेबसाइट के लिए इस लिंक को क्लिक करके। तो देखिए आपके सामने एक इंटरफेस आ गया outlook wab app का। अब यहाँ पे आप अपने यूजर का नाम एंटर कीजिए जो कि है परम, और उसका पासवर्ड जो भी आपने पासवर्ड रखा होगा, और उसके बाद साइन इन को क्लिक कीजिए।
तो साइन इन को क्लिक करते ही देखिए, फ़र्स्ट टाइम आप क्योंकि लॉगिन कर रहे हैं तो आपसे टाइम जोन और लैंग्वेज के बारे में पूछा जा रहा है। ओके बटन को क्लिक कीजिए। तो देखिए आपके सामने outlook wab app ओपन हो गया है। तो परमवीर सिंह ने अपना mailbox एक्सेस कर लिया है। इसी तरीके से एक दूसरे यूज़र से भी mailbox को एक्सेस करने के लिए हम दूसरा वेब ब्राउज़र ओपन करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे मोजिला फायरफॉक्स इंस्टॉल कर रखा है। तो मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ और ये यहाँ से मोजिला फायरफॉक्स को क्लिक करता हूँ। तो फायरफॉक्स में आके हम यहाँ पे एक एड्रेस टाइप करते हैं H T T P S colon double forward slash E X one dot king dot J S T और फॉरवर्ड स्लैश ओ डब्ल्यू ए और एंटर प्रेस करते हैं। वही एड्रेस जो हमने इंटरनेट एक्सप्लोरर में टाइप किया था। तो देखिए यहाँ पे भी हमें एक मैसेज आ रहा है कि दिस कनेक्शन इज़ अनट्रस्टेड और कारण उसका सर्टिफिकेट ही है। तो हम यहाँ पे भी I understand the risk option को सिलेक्ट करते हैं और हमेशा के लिए अगर हम चाहते हैं कि एक्सेप्शन क्रिएट हो जाए तो ऐड एक्सेप्शन क्रिएट करके H T T P S colon E X one dot king dot J S T forward slash O W A के लिए कंफर्म सिक्योरिटी एक्सेप्शन क्रिएट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे यूज़र का नाम डालते हैं ईशान और उसका पासवर्ड, जो भी आपने पासवर्ड रखा होगा, और फिर साइन इन करते हैं। तो फ़र्स्ट टाइम देखिए आपसे अगेन ईशान के लिए लैंग्वेज और टाइम जोन पूछ रहा है, ओके बटन पे क्लिक कीजिए। तो देखिए ईशान भी अपने mailbox को एक्सेस कर पा रहा है। अब यहाँ से एक न्यू मैसेज सेंड करते हैं परम को। उसके लिए मैं न्यू बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे परम का नेम टाइप करता हूँ। तो यहाँ लिखते हैं परम, चेक नेम कर लेते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट और जो भी मैसेज आप भेजना चाहें वो यहाँ टाइप कर दें, सेंड कर दें मैसेज को। देखिए मैसेज आपका सेंड हो गया है। अब इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करके ज़रा चेक कर लेते हैं कि परमवीर को ये मैसेज मिला है कि नहीं मिला। तो ये देखिए परमवीर को ये मैसेज मिल गया है और इसे भेजा है ईशान ने। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम OWA के थ्रू हमारे यूज़र अपने मेल बॉक्सेस को एक्सेस कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पर्पस OWA के बारे में जानकारी देना नहीं था। इसका सिंपल पर्पस ये था कि हम जो इतने videos से या इतने सेशन से exchange server के बारे में पढ़ते आ रहे हैं और हम यूजर mailbox क्रिएट कर चुके हैं, तो क्यों ना उनको एक बार क्लाइंट से, जो इस केस में हमारे वेब ब्राउजर्स हैं, एक्सेस करके देखा जाए। और साथ ही हमने अपने एनवायरनमेंट के एक यूज़र से दूसरे यूज़र को मैसेज भी सेंड किया। तो इस वीडियो में इतना ही। आगे के videos में हम मेल बॉक्सेस के बारे में और जानकारी लेंगे। Thanks for listening.